Hello dear student, welcome to pvrstudy। मैं Rajkumar आपकी class9 के एनसीईआरटी मैथमेटिक्स के साथ। आप इस समय पढ़ेंगे प्रश्नावली 7.1 यानी एक्सरसाइज 7.1। तो बच्चों दो दिन के अंदर हमने कॉन्सेप्ट कर लिए थे, आज से हम क्वेश्चन पे चलेंगे। सारे कॉन्सेप्ट पूरे हो चुके हैं। प्रिंस पटेल जी जुड़ चुके हैं, ब्रिजकांत मिश्रा जी जुड़ चुके हैं और यम कुमार, कुमार प्रसाद, अंकिता सिंह, जुनैद अहमद अंसारी, शिवानी यादव, प्रांजल, मुकेश सिंह और कौन है भाई, वंदना गुप्ता, किरण मौर्य, सभी जुड़ गए हैं। सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, ढेर सारा थैंक यू। वीडियो चलने लगा ना, बोलो यस। चलिए तो क्या करेंगे हम लोग, क्वेश्चन पहला लिखेंगे या फिर आप लोग किताब लियो, पहले ये बताओ। सभी बच्चे किताब लिए हो ना, क्वेश्चन नहीं लिखना ना। चलो ठीक है, मैं पहले फिगर बना रहा हूँ फिर बताना आप लोग। किताब लिए हो ना सभी? नहीं, लेट नहीं है, ठीक है चलो। आ, एक आध मिनट लेट हुआ उसके लिए सॉरी। इधर साइड बच्चों आप लोग फिगर बनाओ। एक्सरसाइज 7.1, class9 एनसीईआरटी मैथमेटिक्स। इसमें चित्र ऐसे बना लो आप लोग जैसे आपके किताब में बना है भाई। हाँ ऐसे बना है ना, देखो ऐसे आपके किताब में बना है। ये चित्र आप बना लो और जो बच्चे किताब लिए वो भी बनाएंगे कॉपी में, नहीं बनाओगे समझ में नहीं आएगा, मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। अब देखो समझने की कोशिश करो। एक्सरसाइज 7.1 है ये। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, कक्षा 9 की एनसीईआरटी गणित। गीता चौधरी जी मैं देख पा रहा हूँ आपका कमेंट, सलमा चौहान जी बिल्कुल सभी का कमेंट आ रहा है। तो बच्चों आप क्वेश्चन पढ़ते हैं, ध्यान से सुनना। क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, किताब में है, पेज नंबर 143 है अगर आप एनसीईआरटी लिए हैं तो। फिलहाल आप प्रश्नावली देखो बस। कह रहा कि चतुर्भुज ए बी सी डी में क्या है, एक चतुर्भुज दिया है, एक क्वाड्रेटल दिया है। कह रहा कि चतुर्भुज ए बी सी डी में ए सी बराबर ए डी, क्या कह रहा है, ए सी बराबर ए डी। तो बच्चा यहाँ पर ए सी भुजा ए डी के बराबर है। मैंने देखो ये लाइन खींच दिया, मतलब ये दोनों क्या है, बराबर है। आगे देखो क्या कहता है, ए सी बराबर ए डी और ए बी कोण ए को समद्विभाजित कर रहा है। ये भी कह रहा है कि ए बी जो ये है, ए बी ये रेखा ये एंगल ए को समद्विभाजित कर रही है। मतलब देखो ये इंटरसेक्ट कर रही है ना बीचों बीच में आकर के, ये मतलब दो पार्ट में बांट दे रही उसको ना, कोण ए को। समझने की कोशिश करना, ऐसे नहीं आने वाला, ठीक है। आगे क्या कह रहा है ध्यान से देखो, किताब है सबके पास कि नहीं? किताब नहीं होगी तो बता देना, मैं किताब क्वेश्चन लिख दूंगा, ठीक है। आगे सुनो क्या कह रहा है, विभाजित करती है जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है। तो कह रहा कि दिखाइए, दिखाइए मतलब सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है, मतलब कॉन्ग्रुएंस है त्रिभुज ए बी डी के, ए बी डी के, ये दिखाना है, मतलब हमें ये क्या करना है, प्रूव करना है, ठीक है। और आगे क्या कह रहा है ध्यान से सुनो, आगे कह रहा है बी सी और बी डी के बारे में आप क्या कहेंगे, यानी ये भुजा जो है बी सी और ये बी डी, फिर से देखो ये बी सी और ये बी डी के बारे में आप क्या कहेंगे। जी बिल्कुल, बहुत अच्छे, एस एस से ये कॉन्ग्रुएंस है, बिल्कुल किरण मौर्य ने बता दिया, बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो देखो बच्चों अब हम इसको हल करेंगे, यहाँ पे सोल्यूशन यहाँ से स्टार्ट होता है। क्या लिखेंगे यहाँ पे आप लिखो फटाफट सोल्यूशन में। हमारे पास दो त्रिभुज दिए गए हैं, कौन कौन से त्रिभुज हैं? एक त्रिभुज है ए बी सी, फिर से देखो ए बी सी, दूसरा एक त्रिभुज है ए बी डी। दो त्रिभुज दिए गए ना, तो आप लोग लिखोगे त्रिभुज ए बी सी, और हम हिंदी में लिखवा रहे हैं, आप लोग इंग्लिश में लिख लेना चाहे तो त्रिभुज ए बी डी से, ठीक है, आ, या फिर मैं लिख लो, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। अब देखो इसमें क्या क्या दिया है, ध्यान दो इन दोनों त्रिभुजों से। इसमें देखो बच्चा ए सी इक्वल ए डी है, बी क्या कह रहा है, ए सी इक्वल ए डी ना, क्या है, ए सी बराबर ए डी, यानी ये भुजा ए सी ए डी के बराबर है। ऐसा क्यों है? क्योंकि क्वेश्चन में दिया है, किताब नहीं तो किताब ले लो एनसीईआरटी की, ठीक है, एनसीईआरटी बुक से है ये। बीच में रीजन लिखोगे, इंग्लिश में लिखोगे गिवन, हिंदी में लिखोगे बच्चा दिया है, ठीक है, क्या लिखोगे, दिया है। मिस्टर अनंत पांडे देख रहा हूँ आपको, अंबुज यादव आप भी जुड़े हो, ठीक है। चलो ये क्या है, दिया है। और देखो यहाँ पे क्या दिया भैया, और क्या दिया है। अच्छा आप ये गेस करो तो बच्चा जो कोण ए बन रहा था, मान लो अगर कोण ए तीस अंश का बन रहा था, तो ये जो रेखा बीच में ए बी आ रही है, ये इसको आधे आधे में काट दे रही ना भाई, दो पार्ट में बांट रही ना। किताब में क्वेश्चन में भी कह रहा है, क्या कह रहा है, आ, कह रहा है कि आ, जो ए बी है, रेखा ए बी कोण ए को समद्विभाजित करती है, ऐसा कह रहा है। कोण किसको, ए को समद्विभाजित कर रही, मतलब आधे आधे बांट दे रही। तो आप लिखोगे क्या, कोण सी ए बी, देखो सी ए और बी, ठीक है, कोण सी ए बी मतलब हमें ए की बात कर रहे हैं हम, कोण सी ए बी इक्वल हो जाएगा डी ए बी, क्या हो जाएगा बच्चा, डी ए बी। ये दोनों कोण बराबर हो जाएंगे। बराबर क्यों हो जाएंगे, फिर से एक बार समझ लो। सी ए बी बराबर हो जाएगा डी ए बी के, क्योंकि ये जो कोण था ए, ये आधा आधा बट जा रहा है इसमें से, ठीक है, इसलिए क्या ये ये बराबर है। कंसेप्ट वाले पार्ट जो बच्चे नहीं देखे जरूर देख लेंगे, दो दिन मैंने कंसेप्ट सिखाया था, नहीं तो पल्ले नहीं पड़ेगा, पीछे की दो क्लास जो नहीं देखे उनको नहीं समझ में आएगा, ठीक है। देखो ये बराबर क्यों है, बीच में कारण लिखो, कारण लिखो, लिखो ए बी रेखा, ए बी रेखा कोण ए को समद्विभाजित कर रही है, ठीक है, समद्विभाजित कर रही है, अतः दोनों कोण बराबर होंगे। लिख दो, समद्विभाजित करती है अतः दोनों कोण बराबर होंगे, ठीक है, समद्विभाजित करती है अतः दोनों कोण बराबर होंगे। मोनिका जैन जी समझ में आ रहा है, सभी को समझ में आ रहा ना बच्चा, ठीक है। बिसेक्ट एंगल जी बिल्कुल, A B bisect angle A, बिल्कुल किरण मौर्य ने बिल्कुल राइट लिखा, इंग्लिश में लिखा इन्होंने, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे समझ लें क्या है। Line A B bisect angle A, bisect मतलब उसको समद्विभाजित करना, मतलब दो पार्ट में बांटना। कोई चीज अगर मान लो दस मीटर लंबा है, बीच से काट दो, पाँच पाँच हो जाए, वैसे ये कर रहा है, ठीक है। और क्या बच्चा, यहाँ पे आप लिख सकते हो ए बी बराबर ए बी। आप कहोगे ये ए बी बराबर ए बी का है, देखो यहाँ पे ध्यान दो, अगर हम त्रिभुज ए बी सी लेंगे या त्रिभुज ए बी डी लेंगे तो एक रेखा दोनों में कॉमन है, उभयनिष्ठ है हिंदी में बोलेंगे, कौन सी, ये ए बी वाली। बताओ बच्चा ये कॉमन है कि नहीं, कॉमन है ना भाई, ये दोनों में यूज हो रही, चाहे तो ए बी सी लोगे या फिर ए बी डी लोगे, दोनों में यूज है ना। ब्रैकेट में रीजन लिखोगे आप, दोनों बराबर क्यों है, लिख दो कॉमन है। क्या है ये, दोनों में सब में कॉमन है, ठीक है। हो गई कहानी, पूरा हो गई। क्यों, क्या क्या करना था, हमें कह रहा था कि इसको सिद्ध करो, ये दोनों सर्वांगसम है, कॉन्ग्रुएंस है। भैया जो बच्चे कॉन्सेप्ट सीखे हैं उनको पता है, यहाँ पर हमारी दो रेखाएं बराबर हो गई और एक कोण बराबर हो गया, अतः जिसे साइड बोलते हैं, रेखा नहीं सॉरी साइड, दो साइड यानी दो भुजाएं बराबर है, एक कोण बराबर है। अब नीचे आप लिखो अतः, या फिर इंग्लिश में लिखो so triangle A B C congruence मतलब सर्वांगसम ट्रायंगल ए बी डी। कैसे हो गया पता है, ब्रैकेट में लिखो एस एस ए रूल से, एस एस ए से, इंग्लिश में लिख लो बाई एस एस ए, ठीक है। एस यस ए यस या फिर क्या लिखोगे? हाँ S A S, okay sorry, देखो एस ए एस, ठीक है ठीक है। देखो देखो जैसे जैसे यहाँ पे बना है वैसे लिखोगे भाई। पहले हमने साइड इक्वल किया, फिर हमने कोण इक्वल किया, फिर हमने साइड इक्वल किया, यानी पहले क्या साइड मतलब यस, फिर एंगल मतलब ए, और फिर से साइड मतलब यस। तो क्या हो जाएगा रूल? यस ए एस, मतलब हिंदी में बोलेंगे भुजा कोण भुजा सर्वांग समता नियम। हिंदी में क्या बोलेंगे? भुजा कोण भुजा सर्वांग समता नियम। आशीष उपाध्याय जी बिल्कुल राइट, वेरी गुड। आशीष कुमार पाल जी बिल्कुल आपका भी ठीक है। तो बच्चा ये तो हो गया, इसमें एक क्वेश्चन और भी कह रहा था सोनी जी, आपका भी कमेंट में देख रहा हूँ, सोनी टंडन जी बिल्कुल। देखो ये तो एक क्वेश्चन था, इसमें एक क्वेश्चन और भी कह रहा था भाई, वो क्या कह रहा था रोहित जी ध्यान से पढ़ो, अब कमेंट मत करो। देखो एक और कह रहा था, कह रहा था बीसी और बीडी के बारे में आप क्या कह सकते हैं? साइड बीसी और बीडी के बारे में आप क्या कह सकते हैं बताइए। कल आपने पढ़ा होगा सीपीसीटी रूल, सीपीसीटी रूल पढ़े हो कि नहीं कल? बताओ, इतना लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो, तो मैं दूसरा पार्ट इसमें का करता हूँ, जल्दी करो। हो गए ना? चलिए आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लिया करो तुरंत फटाफट, ठीक है। देखो भाई कल हम लोगों ने सीपीसीटी नियम पढ़ा था, कल यही पढ़ा था पूरा पूरा, जिसका मतलब क्या होता है, मतलब आप जानते हो ना वो आ, क्या पढ़ाया था मैंने हिंदी में, कुछ याद है आप लोगों को? नहीं याद है? एक को नहीं याद है? संगत पढ़ाया नहीं था मैंने, करस्पॉन्डिंग है ना, पढ़ाया था ना कल करस्पॉन्डिंग रूल। देखो अब इधर साइड में देखो, अगला इसमें नेक्स्ट कह रहा है थोड़ा सा, वो क्या कह रहा है कि भुजा आ, कौन सी भुजा, बीसी और बीडी के बारे में आप क्या कहेंगे, आप लिखो, लिखो बीसी बराबर बीडी, दोनों भुजाएँ बराबर हैं। क्यों बराबर हैं? कोष्टक में लिखो बच्चा बाई सीपीसीटी। जो बच्चे कल का क्लास और परसों का नहीं देखे हैं वो बच्चे एक काम करेंगे, ये नंबर लिख लो भाई, इस नंबर पे अपना नाम, क्लास का नाम और अपने ज़िले का नाम व्हाट्सअप करना, आपको व्हाट्सअप ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा और जो दोनों वीडियोज थे उनको आपको भेज दिया जाएगा, ठीक है। पिछले जो हैं उनको आप ज़रूर देख लेना, ठीक है भैया, समझ में आ रहा ना? वर्टिकली अपोजिट है बिल्कुल। आ, कोई कमेंट कर रहा भाई आशीष उपाध्याय जी, बिल्कुल ये दोनों क्या है, बराबर हैं। क्यों? देखो नियम लिख लो, सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजा बराबर होती है। हिंदी में पढ़ा रहा हूं मैं चूंकि, तो इसलिए लिखो सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजा। संगत भुजा मतलब होता है बच्चा करस्पॉन्डिंग साइड, ठीक है, करस्पॉन्डिंग साइड यानी कि कॉन्ग्रुएंस ट्रायंगल की करस्पॉन्डिंग साइड इक्वल होती हैं। बस हो गया पहला क्वेश्चन। बात समझ में आई? सभी बच्चे एनसीईआरटी बुक लेके बैठना, बिना बुक के कोई नहीं पढ़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन हम कभी-कभी नहीं लिखते हैं तो आपको दिक्कत हो सकती है। कक्षा नौ की एनसीईआरटी गणित एक्सरसाइज 7.1 प्रश्नावली 7.1 सवाल नंबर 1 था ये। अच्छा मुझे एक बात बताओ, इसमें से कितने बच्चों के पास बुक नहीं है? एनसीईआरटी की बुक कितने लोगों के पास नहीं है? जल्दी बोलो यस। जिनके पास बुक नहीं सिर्फ वही बोलेंगे, बाकी कोई नहीं बोलेगा। अगर कोई बोलेगा तो ब्लॉक कर देंगे, याद रखना। जिनके पास नहीं है सिर्फ वो नो बोलेंगे बस, बाकी कोई नहीं बोलेगा यस, ठीक है, केवल नो बोलो बस। मैं ये देखूं किसी के पास नहीं है क्या? अच्छा देखो, जिनके पास नहीं है वो किताब ले लें, ठीक है, मतलब सब यस बोल रहे हैं। और ये जो कई बार अगर कमेंट करेंगे तो वो तो पक्का गए, ठीक है। हाँ भाई एक ही बार कमेंट करो, मैं आपका कमेंट जरूर पढ़ूंगा ना। चलो ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। तो बच्चों जिनके पास बुक नहीं भाई किताब ले लो आप लोग, और किताब अगर नहीं है तो मैं पढ़ता हूँ क्वेश्चन, क्वेश्चन सुन लो एक बार लास्ट में फिर से मैं पढ़ दे रहा हूँ। चलो ख़त्म तो हो गया है। क्वेश्चन देखो कह रहा कि चतुर्भुज ए बी सी डी में, चतुर्भुज ए बी सी डी में भुजा ए सी बराबर भुजा बी डी ये दिया है, ए सी बराबर ए डी दिया है, क्या दिया है? ए सी बराबर ए डी, और ए बी यानी ये रेखा ए बी कोण ए को समद्विभाजित करता है, कोण ए एंगल ए को क्या करता है? विषिक्त करता है, समद्विभाजित करता है। तो दिखाइए कि त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए बी डी दोनों सर्वांगसम है, कैंग्रुएंस है, ठीक है। और आगे पूछ रहा था कि बी सी और बी डी के बारे में आप क्या कह सकते हैं, बी सी और बी डी के बारे में आप क्या कह सकते हैं। देखो बिल्कुल वर्टिकली अपोजिट है, सही बात है आशीष जी। देखो पहले हिंदी वाले ही समझ ले भाई, आपको तो समझ में आ रहा है। देखो ये बी सी और बी डी क्या कह सकते हैं हम, क्योंकि हमें पता हमने सिद्ध कर दिया कि त्रिभुज ए बी सी और ए बी डी सर्वांगसम है। तो अगर कोई दो त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं तो क्या होता है, उनकी संगत भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, ठीक है, हो गया। चलो क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं हम लोग। ज़्यादा टाइम हो रहा है क्या? आज एक ही क्वेश्चन करवाएं क्या? यार आप लोग क्लास को शेयर किए कैसे, बहुत कम बच्चे आए हैं भाई। हाँ क्या किए आप लोग? आज कुछ ज़्यादा डिस्टर्ब है तो हम ये करते हैं आज एक ही क्वेश्चन करवाएं क्या? नहीं चलो दो करवा ही देते हैं। देखो क्वेश्चन जो यहाँ करवाए जाए ना, आप लोग क्या करो, आप लोग उनको घर पे रिवाइज करो, उनको रिपीट जरूर करो अच्छे से, तभी आने वाला है। मैं एक बार लगवा रहा हूँ, आप इनको चार बार लगाओ घर पे। किताब से क्वेश्चन लिखो, जैसे मैंने लगाया वैसे लगाओ, फिर लगाओ, फिर लगाओ, फोर फाइव टाइम इसको सॉल्व करो, फिर देखो बहुत मस्त आने लगेगा, आपको सब याद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड, चलो देखो सेकंड नंबर क्वेश्चन का फिगर बनाना है। आ, तो बच्चा फिगर बना लो सेकंड नंबर क्वेश्चन का। मैं पहले पढ़ देता हूँ क्वेश्चन, सुन लो। कह रहा कि चतुर्भुज ए बी सी डी एक चतुर्भुज है जिसमें ए डी बराबर बी सी है और कोण डी ए बी बराबर कोण सी बी ए है। सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम है बी ए सी के और बी डी सर्वांगसम है ए सी के। और तीसरा इसमें कह रहा था कि कोण ए बी डी बराबर है कोण बी ए सी के, ये इतना दिया है, ठीक है। तो हम आपके सामने लेकर उपस्थित हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए हमने कल तो कर लिया था क्वेश्चन नंबर पाँच तक, फाइव नंबर तक कर लिया था, बहुत से बच्चे जुड़े थे, देखे भी थे, लेकिन उसमें क्वेश्चन नंबर सेकंड छूट रहा था। कुछ बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि सर फिर से इसको बता दीजिए जो मतलब होमवर्क के लिए छोड़ा गया था, तो हम आज इसको फिर से आपके लिए लेके आए, करवा दे रहे हैं। चलो ध्यान से क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, बहुत से बच्चे जुड़े, उनके नाम मैं बाद में बोलूँगा, लेकिन पहले आप क्लास देखो तब। <clears throat> देखिए क्वेश्चन क्या है, ए बी सी डी एक चतुर्भुज है, जैसे जैसे पढ़िए वैसे चित्र में देखिए, बगल में फिगर बना है। ए बी सी डी एक चतुर्भुज है, ये देखो ए बी सी डी, चतुर्भुज को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, क्वाड्रेटरल बोलते हैं ना, कमेंट करके बताना सभी, ठीक है। आगे कहता है जिससे या जिसमें है वो, जिसमें ए बी बी सी के बराबर है, क्या है, जिसमें ए बी बी सी के बराबर है। जी पंकज जी बिल्कुल एकदम राइट टाइम क्लास होती है हर दिन, मतलब सात बजे से ही होती है। आ, किरण मौर्य जी बिल्कुल, हाँ इसके आगे जो होगा ना वो नेक्स्ट क्लास में आपका सेवन पॉइंट टू होगा। आप लोग ज़्यादा ध्यान दीजिए पढ़ाई पे, कमेंट पे कम, ठीक है। और आप लोग देखोगे आपका कमेंट अक्सर रिप्लाई नीचे लिख करके मिल रहा होगा, पीले कलर में आ रहा होगा नीचे से, है ना। चलो तो आगे सवाल पे चलते हैं। कह रहा जिसमें ए बी बी सी के बराबर है। सवाल में देखो ए बी मतलब ये भुजा जो है ए बी वो बी सी के बराबर है, ये बी सी, ठीक है। आप ध्यान दो इसमें आगे क्या होता है, आप लोग समझने की कोशिश करो। क्वेश्चन में थोड़ा सा करेक्शन करो आप लोग, सवाल थोड़ा सा गलत लिखा था। ए डी बी सी के बराबर है बाबू, कौन, ए डी किसके बराबर है, बी सी के बराबर है। आगे देखो क्या कहता है, कह रहा कि कोण D A B C B A के बराबर है। कौन सा कोण, ध्यान से देखो, angle D A V, D A V, फिर से देखो डी ए वी मतलब ये वाला त्रिभुज जो है इसमें ये कोण कह रहा है किसके बराबर है, सी बी ए, ध्यान से देखो, सी बी ए मतलब इसके बराबर है। एक प्रकार से ये समझ लो ये कोण इस कोण के बराबर है। पहले सवाल समझ लोगे तो समझ में आएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। और जो बच्चे कॉन्सेप्ट नहीं सीखे हैं, जैसे संगत कोण क्या होता है, जैसे करस्पॉन्डिंग एंगल बोलते हैं, एकांतर कोण क्या होता है, अल्टरनेट एंगल, वो इंट्रोडक्शन वाला वीडियो जरूर देखें, कमेंट करके बताएं, उनको मिल जाएगा, नहीं तो ये समझ में नहीं आएगा। हाँ आगे देखो, करा कि सिद्ध कीजिए, इसमें तीन चीज़ें सिद्ध करना है। पहले तो ये प्रूव करना है कि त्रिभुज ए बी सी कैंग्रुएंस है बी ए सी के, यानी त्रिभुज A B C B A C के समांतर है। कौन सा? ए बी सी। तो बच्चा देखो ए बी सी, ये त्रिभुज मतलब जो यहाँ से लाइन आई है बीच से और इधर वाला ए बी सी, ये समांतर है किसके भाई? बी ए सी की। तो बच्चा बी ए सी दोनों एक ही चीज लिखा है क्या? ए बी सी और बी ए सी है। देखो मैं क्वेश्चन एक बार मिला ले रहा हूँ, कुछ अलग लिखा है क्या? ए बी डी है भाई साहब, क्या है? डी है। देखो क्वेश्चन पता नहीं ये कैसे मतलब मुझे मिल गया, ए बी डी। अब देखो ए बी डी यानी ये जो त्रिभुज है ऊपर वाला, ये किसके कॉन्ग्रुएंस है? नीचे वाले के। आप समझने की कोशिश करिए, ठीक है। देखो एक बार आप लोग फिगर फिर से देख लो, क्या कह रहा है कि ए बी डी हमें सर्वांगसम सिद्ध करना है बी ए सी की। एक बार फिर से देख लो, फिगर देखो, ए बी डी मतलब ये फिगर जो ऊपर बन रहा है, एक बार मैं लाइन दौड़ा देता हूँ, देखो ए बी और ये डी, ये जहाँ जहाँ हमारी पेन जा रही है, ये इस फिगर को कह रहा कि कॉन्ग्रुएंस सिद्ध करो किसके? बी ए सी के। अब बी ए सी कहाँ है? बी ए सी मतलब ये त्रिभुज इधर वाला। अब आपको समझ में आया होगा मैंने क्या किया, इनको दोबारा से एक बार रिपीट कर दिया, डार्क कर दिया, तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये त्रिभुज इस त्रिभुज के कॉन्ग्रुएंस सिद्ध करना है। और ये भी बताना है कि बी डी जो है वो ए सी के बराबर है, ये सिद्ध करके दिखाना है। ये भुजा बी डी ये ए सी के बराबर है, यानी ये लंबी वाली भुजा इसके बराबर है। तो सिंपल सी बात है, अगर हम दोनों को कॉन्ग्रुएंस सिद्ध कर देंगे तो भुजा तो बराबर ऑटोमेटिक हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जो कॉन्ग्रुएंस ट्रायंगल होते हैं उनकी करस्पॉन्डिंग एंगल हमेशा बराबर होती है, यानी हिंदी में बोले तो सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजाएं बराबर होती हैं। तो पहले तो इनको सर्वांगसम सिद्ध कर लो, बस इतनी सी बात है बच्चा। चलो लिखो, त्रिभुज ए बी डी में, ए बी डी में इधर साइड से हम क्या करेंगे, सोल्यूशन करेंगे। लिखो त्रिभुज ए बी डी में, देखो ए बी डी में हमें क्या क्या दिया, ध्यान दो। ए बी डी में इसमें देखो सबसे पहले जो दिया है क्वेश्चन में, कह रहा है ए बी बी सी के बराबर है, ए डी बी सी के बराबर है बच्चा, लिखो ए डी बराबर बी सी, ब्रैकेट में लिखो दिया है, हिंदी में, इंग्लिश में लिखो गिवन, और चीज दिया है वो क्या दिया है ये लिखो, कोण D A B equal angle C B A, भाई कोण डी ए बी बराबर कोण सी बी ए, कोण बोलो एंगल बोलो, मतलब एक है ना। आगे देखो और क्या दिया है, आगे एक चीज ये है बच्चा कि हम ए बी बराबर बी ए कर सकते हैं। कौन सा, ए बी बराबर बी ए, वो काहे कर सकते हो, काहे कर सकते हो भाई, क्यों? इसलिए कर सकते हैं क्योंकि जो ए बी डी है उसमें भी देखो ए बी यूज हो रहा है, और जो बी ए सी है उसमें भी ए बी यूज हो रहा है, दोनों यूज हो रहा है ना बच्चा। तो आप इसे लिख सकते हो ए बी बराबर B A, A B equal B A. क्यों, रीजन लिख दो ब्रैकेट में, कॉमन है, दोनों में क्या है, कॉमन है। कॉमन की हिंदी बड़ी खतरनाक है, इसे उभयनिष्ठ बोलते हैं, ठीक है। इतना हो गया, बस हो गया यार, सबसे आसान सवाल था ये। क्यों, देखो आपको मिल गया, ये दोनों भुजा बराबर है, पहले से ही दिया है, कोण एक बराबर था पहले से ही दिया था, एक भुजा मैंने बराबर सिद्ध कर दिया क्योंकि कॉमन थी। अब ये क्या हुआ, भुजा कोण भुजा, इसे लिखोगे अतः त्रिभुज ए वी डी कैंग्रुएंस, चिन्ह लगा दोगे कैंग्रुएंस का। भाई ये थोड़ा सा अच्छा से बना लो, कैंग्रुएंस का चिन्ह जो है थोड़ा सा मुझसे गंदा बन गया है। आ, देखो ये ऐसे ऐसे दो लाइन खींचोगे, एक ऐसे, ठीक है, वी ए सी सिद्ध हो गया। कोष्टक में लिख दो एस ए एस से, ठीक है, एस ए एस रूल से, मतलब साइड एंगल साइड रूल से हो गया सिद्ध, ठीक है। हिंदी में बोलोगे भुजा कोण भुजा नियम से ये दोनों कैंगुरेंस सिद्ध हो गया, ठीक है। इसमें का जो सेकंड पार्ट है बच्चा इसको कर लो। सेकंड पार्ट कैसे करेंगे, आ, ध्यान दो, इसको तो मैं यहाँ साइड में नीचे कर सकता हूँ, थोड़ी सी जगह दिख रही ना, कर सकता हूँ ना। चलो देखो इसको नेक्स्ट पेज में करेंगे, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी से उतार लो, मैं अगले पेज में करूंगा। जल्दी करिए, बहुत जल्दी फास्ट करिए भाई। देखो पंकज जी बहुत परेशान है, अंकिता सिंह, आ, और कौन है, आ, मनीष, मनीष और ये मोहित, नैना, बिल्कुल आप सभी के कमेंट आ रहे हैं, मैं देख पा रहा हूँ, लेकिन आप पढ़ाई पे ध्यान दो भाई, इसलिए मैं किसी का नाम नहीं बोल पा रहा हूँ। अभी मैं आपको नंबर दे दूंगा, आप उस पर संपर्क करना। चलिए नेक्स्ट पेज हमारा रेडी है। दूसरा हमें सिद्ध करना है कि बी डी बराबर ए सी है, तो इसे लिख लो, इसमें कुछ करना ही नहीं सेकेंड वाला। लिखो B D equal A C, का है लिखो by C P C T, C P C T पढ़ाया था ना भाई, सी पी सी टी क्या है लिख लो। हाँ सी पी सी टी मतलब जानते हो, सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजाएं बराबर होती हैं, हिंदी में लिख लो।
भाई इंग्लिश मीडियम वाले समझ गए सीपीसीटी क्या है, हिंदी मीडियम वाले लिख लो, सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजाएं बराबर होती हैं। अगर हमारा त्रिभुज ए बी डी, ये त्रिभुज बी ए सी मतलब इसके सर्वांगसम है, तो इसकी जो भुजा है ये कॉमन है दोनों में, इस वजह से क्या हुआ, हमारा जो एक कॉन्ग्रुएंट बन गया, हमने अभी प्रूव करके दिखा दिया। और अगर दोनों सर्वांगसम हैं तो इनकी जो करस्पॉन्डिंग साइड होती हैं, संगत भुजाएं, वो बराबर होती हैं, इसलिए बराबर हो गया। अगला कह रहा कि इसको आ, क्या करना भाई, इन दोनों को भी बराबर करना है कहा, हाँ बी ए सी, इन दोनों को क्या करना है, सिद्ध करना है बराबर ना, मतलब A B D, A B D ये कोण बी और बी ए सी ये कोण भी बराबर करना है, हाँ बी ए सी मतलब ये कोण और ये कोण भैया क्या है, संगत कोण है यार, लिख दो ना इसको भी, लिखो तीसरा, angle A B D equal angle B A C, bracket में लिखो, कोष्टक में लिखो, by C P C T, by C P C T. ये सी पी सी टी क्या है पता है आपको, जो मैं इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़ाया था स्टार्टिंग में उसमें पढ़ा दिया हूँ, नहीं पढ़े हो तो कमेंट करके बताना, अभी नंबर दिखा दूंगा, उस पर संपर्क करना, आपको वो वीडियो दे दिया जाएगा, ये सीपीसीटी क्या है इसके बारे में आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। हिंदी मीडियम वाले लिख लेंगे, कारण ये दोनों बराबर क्यों है, लिख लो, सर्वांगसम त्रिभुज के संगत कोण बराबर होते हैं, सर्वांगसम त्रिभुज के संगत कोण बराबर होते हैं। तो बच्चा ये क्लास आपकी एंड हो गई, आपके क्वेश्चन पूरे हो चुके हैं, इसमें तीन पार्ट से तीनों हो चुके हैं। अगला क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करवाएंगे क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है, आप लोग पूरा देखते नहीं हो। लास्ट में मैं आपको नंबर दिखा देता हूँ, आप इस पर संपर्क कर सकते हैं। देखिए ध्यान दीजिए क्या है ये बच्चा, ये नंबर है, इस पर आप व्हाट्सअप कर सकते हो। व्हाट्सअप पे अपना नाम लिख के भेजोगे आप और क्लास का नाम, ठीक है, नेम, क्लास नेम और अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम, यानी अपने ज़िले का नाम आप लिख के भेजोगे, आपको ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। अगर आप गर्ल हैं तो आपको गर्ल ग्रुप में जोड़ा जाएगा, बॉयज़ हैं तो बॉयज़ ग्रुप में। आप ये बात ज़रूर लिख के भेजिएगा, अगर आपका नाम कुछ कन्फ्यूजन वाला है तो आप ज़रूर बताइएगा कि आप मेल हैं या फीमेल हैं, ठीक है। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को। अगर आप इस क्लास को बड़ी बड़ी देखना चाहते हैं, एक एक घंटे, आधा आधा घंटे, तो आप pvrstudy ऐप डाउनलोड करिए, class9 की मैथ, वहां जा करके प्रीमियम कोर्स ले लीजिए और फिर आपको ये क्लासें 40 मिनट, 50 मिनट और एक एक घंटे की भी मिल जाएंगी। आज के लिए बस इतना ही। पूरा वीडियो देखने के लिए आपको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप इस वीडियो को अपने साथियों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने इसे ऐप में लिया है तो आप नोट्स बनाइए, किसी को भी शेयर नहीं करिए। अगर आपने डेमो देखा तो सबको शेयर करिए।